हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Commerce Wale में। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, फाइनेंशियल ईयर 2021-22 के लिए AIS report जो है वो अब अवेलेबल हो गया है। ये पहले नहीं दिखता था, क्वार्टर टू तक नहीं दिख रहा था। बेसिकली क्वार्टर थ्री का रिटर्न फाइल करने के बाद क्वार्टर थ्री तक के जो डिटेल्स हैं वो आपको अभी आपके AIS में देखने स्टार्ट हो गए हैं। That means कि क्वार्टर थ्री तक का डिटेल अभी आप देख सकते हैं, आपके जो भी AIS है आपके AIS में देख सकते हैं। TDS, TCS, SFT के information, taxes paid, demand, refund and other information, सारी इन्फॉर्मेशन आपको फाइनेंशियल 21-22 के लिए देखने को मिल जाएगी। ये इन्फॉर्मेशन क्वार्टर थर्ड तक की अवेलेबल है क्योंकि क्वार्टर फोर का टीडीएस रिटर्न गया नहीं है, रिपोर्टिंग्स नहीं हुए हैं, तो क्वार्टर फोर्थ की कोई डिटेल नहीं दिखेंगे। क्वार्टर वन टू थ्री के डिटेल्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। अभी इसका एक बेनिफिट क्या होगा तो बेसिकली जो आप एडवांस टैक्स भरने वाले हैं अभी, हालांकि 15 लास्ट डेट है, तो अभी आप जो एडवांस टैक्स भरने वाले हैं उसमें बहुत बड़ा हेल्प ये करने वाला है कि आपका क्वार्टर थ्री तक का बेसिकली इनकम कितना है, उसके बाद आप क्वार्टर फोर का अनुमान लगा के ऐड करके अपना एडवांस टैक्स जो है वो भर सकते हैं। तो अगर आपको अभी तक नहीं पता था कि 21-22 जो है वो AIS दिखने लगा है, तो अभी आप जाके अगर आप एडवांस टैक्स कैलकुलेट कर रहे हैं तो 21-22 का AIS ओपन करके भी आप क्रॉस चेक कर सकते हैं। I hope आपको ये अपडेट अच्छा लगा होगा एंड ऐसे ही टैक्स अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you for Watching.